हेलो एवरीवन, मेरा नाम है sunil adhikari और आप देख रहे हैं अपना favourite channel student can I help you. आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल होने वाला है, स्पेशली उन बच्चों के लिए जिनको भी फ्यूचर में BCA करना है या फिर आप BCA course में आपने एडमिशन ले लिया है, परस्यू कर रहे हो, या फिर थर्ड कैटेगरी ऑफ कैंडिडेट वो हैं जिनका BCA कंप्लीट हो चुका है। आज के वीडियो में बताने वाला हूं bca के बाद का, जी हां, after you completed your BCA आपके उसके बाद का क्या प्लान, क्या रोड मैप रहने वाला है। एक एक चीज डिफरेंट डिफरेंट कैरियर्स को हम एक्सप्लोर करने वाले हैं, डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस को हम एक्सप्लोर करने वाले हैं आज के वीडियो में। तो इफ इन केस BCA आपके टारगेट में है, BCA course आपको करना है या फिर कर रहे हैं, ये वीडियो गेम चेंजिंग हो सकता है आप सभी बच्चों के लिए। बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। चलिए, सबसे पहला हमारे पास जो ऑप्शंस अवेलेबल है बच्चा लोगों वो है स्टडी एन एमबीए और एमसीए। BCA एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, ऑब्वियस सी चीज है, बहुत सारे बच्चे BCA के जस्ट बाद ही जॉब नहीं करना चाहते होंगे, वो फर्दर हायर स्टडी करना चाहते होंगे। तो दो जो बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही सेंसिबल ऑप्शंस हमें नजर आते हैं वो है BCA का एक बड़ा भाई एमसीए और दूसरा है एक डाइवर्स फील्ड का, मैनेजमेंट फील्ड का एमबीए। अब दोनों ही बहुत ही अच्छी कैरियर चॉइस हो सकते हैं क्योंकि स्टडिंग एन एमबीए और MCA after BCA can help you explore a wide range of high paying careers in computer application and management. देखिए, एक चीज आपको समझनी है कि जब आप एक कंप्यूटर एप्लीकेशन का कोर्स करते हैं उसके बाद एक डाइवर्स फील्ड चुनते हैं तो आपको दोनों फील्ड की नॉलेज होती है। एट द वन हैंड आपको कंप्यूटर एप्लीकेशन की समझ होती है, ऑन द अदर हैंड आपको मैनेजमेंट की भी समझ होती है। अगर आप थोड़ा सा, अ, कंप्यूटर वगैरह से डाइवर्स जाना चाहते हैं या मैनेजमेंट की भी नॉलेज चाहते हैं in addition to the computer knowledge that you already have. Clear हो पा रहा है बच्चा? तो ये दोनों ही बहुत अच्छे ऑप्शन है after BCA. अगर आपको hard core computer IT professional ही बनना है तो एमसीए से बढ़िया कोई चॉइस नहीं है। लेकिन आपको लगता है यार मुझे कंप्यूटर में तो इंटरेस्ट है ना, आ, मुझे मैनेजमेंट की भी नॉलेज चाहिए, तो you can go for MBA. एक एडवांस प्रो टिप दूं, आप एमबीए में भी अपना इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस, अपनी स्पेशलाइजेशन को रख सकते हैं, तो आपको कंप्यूटर की नॉलेज के साथ साथ एमबीए में ही मैनेजमेंट की नॉलेज भी मिल रही है। प्रो टिप थी ना। चलिए आगे देखते हैं, tech jobs at IT companies. अब कई बच्चे होते हैं जिनको सर हमें आगे फिलहाल के लिए नहीं पढ़ना है, जॉब प्रेशर है, या हम फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी चीज है। उनके लिए क्या है, वो डायरेक्टली जॉब कर सकते हैं। कहां सर? देखिए, कई प्रोफाइल होती है जैसे सॉफ्टवेयर डेवलपर की, टेक्निकल सपोर्ट की, आईटी एनालिस्ट की, वेब डेवलपर के, junior analyst, computer support service specialist and software publisher. ऐसी कई प्रोफाइल होती है जिनमें एक BCA का ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है। अच्छा, डायरेक्टली मैनेजर लेवल की पोजीशन तो नहीं मिलेगी, लेकिन as a management trainee, as a computer trainee, as a executive हम लग सकते हैं और डाउन द लाइन दो से तीन साल बाद हमें हायर पोजीशंस भी मिलना स्टार्ट हो जाती हैं। करना क्या है, दो तरीके हैं। पहला तो अच्छा कॉलेज चूज करिए, अच्छे कॉलेजेस में फाइनल ईयर में ही आपका कैंपस प्लेसमेंट हो जाएगा, तो वहां पर सोचने की जरूरत नहीं है। इफ इन केस अच्छे कॉलेज से आप BCA नहीं कर पाए, दूसरा तरीका, अच्छे कॉलेज से अगर आप BCA नहीं कर पाए तो जितने भी जॉब पोर्टल्स हैं, Naukri dot com, Shine dot com, Times Job, Indeed dot com, Monster dot com, सब में अपना रिज्यूम बनाइए, एक परफेक्ट रिज्यूम बनाइए। एज अ फ्रेशर ही आप इन सारी जॉब पोस्टिंग पोर्टल्स में अपना रिज्यूम पोस्ट करिए और आपके पास इंटरव्यूज के ऑफर आएंगे। उन ऑफर को ठुकराइए मत, जाइए इंटरव्यूज दीजिए, एक्सपीरियंस गेन करिए और जो भी कंपनी आपको एक सेंसिबल ऑप्शन लगे वहां पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर हो पा रहा है? सेकंड पॉइंट, चलिए थर्ड पॉइंट। अच्छा, थर्ड पॉइंट समझाने से पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है उन सभी बच्चों के लिए जिन्होंने अभी अपना BCA का आ, जो आ, क्या बोलते हैं पाथ है, रास्ता है, या फिर जो एडमिशन नहीं लिया है अभी तक और अभी कंफ्यूजन की स्थिति में है कि सर BCA करे या नहीं करे, उन बच्चों के लिए गेम चेंजिंग प्रोडक्ट मैंने लॉन्च करा था पिछले हफ्ते और बहुत ही शानदार रिस्पॉन्स है। डिस्क्रिप्शन में बच्चा वीडियो ई बुक एक नया कॉन्सेप्ट है जहां पर टेक्स्ट फॉर्मेट के साथ साथ आपको मेरे वीडियोस मिलने वाले हैं। BCA की हर एक जानकारी मैंने उस वीडियो ई बुक में डाली है ताकि BCA में एडमिशन लेने से पहले, इतना बड़ा अमाउंट कहीं पर इन्वेस्ट करने से पहले आपको वो सारी इंफॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करा सकूं जो कि एक BCA करने से पहले के स्टूडेंट को जाननी जरूरी है। अगर आप इंटरेस्टेड होते हैं तो ये प्रोडक्ट डेफिनेटली आपके लिए है। डिस्क्रिप्शन चेक करना मत भूलिएगा, राइट। चलिए बच्चा आगे देखते हैं। ऑप्ट फॉर डिजिटल मार्केटिंग, ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। BCA कर लिया, बहुत अच्छी बात है, अच्छे नंबरों से बहुत अच्छी बात है, थोड़े से बुरे नंबरों से कोई बात नहीं, आप अपना रुख कैरियर का डिजिटल मार्केटिंग की तरफ मोड़ सकते हैं। कैसे? आप डिप्लोमा या फिर मास्टर्स कर सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग में। सर डिप्लोमा तो समझ में आता है, सर्टिफिकेट भी समझ में आता है, सर मास्टर्स कैसे करें? एमबीए इन डिजिटल मार्केटिंग, जी हाँ, बहुत सारे कॉलेजेस ने स्टार्ट कर दिया है अब एमबीए डिजिटल मार्केटिंग की स्पेशलाइजेशन। तो आप या तो कोई सर्टिफिकेट या डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं अगर फाइनेंशियली थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, क्योंकि एमबीए डिजिटल मार्केटिंग थोड़ा सा महंगा पड़ेगा, फाइव लाख के नियर अबाउट का। और करिए तो रेगुलर से करिए, डिस्टेंस पे मत जाइएगा, राइट। तो ये आपके पास ऑप्शन है, you can go for diploma और certificate course in digital marketing, या फिर आप एमबीए इन डिजिटल मार्केटिंग कर सकते हैं। एम आई मेकिंग सेंस? हो पा रहा है क्लियर? चलिए Prepare for government examination sir पढ़ाई कर ली है, हमें प्राइवेट सेक्टर में अब इतना इंटरेस्ट नहीं रहा, हमें कैरियर बनाना है government job के थ्रू। सर कौन कौन सा एग्जामिनेशन दे सकते हैं बच्चा? सभी आप दे सकते हो। आप एसएससी के सीएचएसएल है, सीजीएल है, सीपीओ है, सब दे सकते हो। BHEL Bharat heavy electronics limited, ये टेक्निकल एग्जामिनेशन है, वो भी आप दे सकते हो अगर आपको टेक्निकल पोस्ट ही चाहिए गवर्नमेंट पीएसयूज में। बैंक एग्जामिनेशन में आईबीपीएस का सारे एग्जामिनेशन, एसबीओ के सारे एग्जामिनेशन आप दे सकते हैं। UPSC, CSE, civil services examination आप दे सकते हैं, रेलवे एग्जामिनेशन आप दे सकते हैं, एसएससी का जैसे मैंने बताया सीएचएसएल, सीजीएल सब आप दे सकते हैं। तो कहीं पर भी ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, राइट। आपको चूज करना है, आगे पढ़ना है तो मैंने बता दिया है, जॉब करनी है तो मैंने बता दिया है, गवर्नमेंट सेक्टर के लिए जाना है तो मैंने बता दिया है। क्लियर हो पा रहा है? कोर्सेज करने हैं ये भी हमने डिजिटल मार्केटिंग में कवर कर लिया। और एक और, और भी एरियाज हम एक्सप्लोर करते हैं। साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट भी आप बन सकते हैं। जी हाँ, कैसे? You can pursue a short term और online cyber security course to follow the career path after BCA. बहुत सारे प्लेटफॉर्म अवेलेबल हैं जहां पर डिप्लोमा या फिर certificate courses in cyber security आपको करवाए जाते हैं। तो अगर आपको कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन मिलती है जो कहीं ना कहीं साइबर सिक्योरिटी से डील करती है, कोई IT firm ऐसी है, तो आप अपनी स्किल सेट को एनहेंस करने के लिए ये कोर्सेज कर सकते हैं और इन प्रोफाइल में भी वर्क कर सकते हैं इफ इन केस आपको साइबर सिक्योरिटी वगैरह स्पेशलाइजेशन में इंटरेस्ट है। अच्छा देखिए, इंटरेस्ट है या नहीं है ये अगर आपने अभी ट्वेल्थ में या इलेवेंथ में ये जानना थोड़ा डिफिकल्ट होगा क्योंकि अभी आपने वो चीज़ें पढ़ी नहीं है। जब आप बीसीए में चीज़ें पढ़ोगे तब आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि मेरा इंटरेस्ट लेवल इस फील्ड में है या नहीं है। से फॉर एग्जाम्पल डाटा साइंस की नॉलेज जो एक्चुअल में आपको बीसीए करते वक्त होती है वो इलेवेंथ ट्वेल्थ में कभी नहीं हो पाएगी। Similar goes with artificial intelligence as well, similar goes with blockchain as well, full stack as well. ठीक है, तो वो सारी चीजें हैं। ब्लॉकचेन डेवलपमेंट या डेवलपर भी आप बन सकते हो बच्चा। तो यहाँ पर आप ऑनलाइन सर्टिफिकेशन या डिप्लोमा कोर्सेज ब्लॉकचेन डेवलपमेंट के भी अवेलेबल है। तो ये भी एक बहुत ही इंडस्ट्री बेस्ड या करंट ट्रेंडिंग स्पेशलाइजेशन है जिसमें आप अपना फ्यूचर बना सकते हो। या फिर आप शॉर्ट टर्म डिप्लोमा कोर्सेज कर सकते हो बच्चा, PGDM post graduate diploma in management, अगर आप एमबीए के लिए नहीं जा रहे हो और कोई सस्ता ऑप्शन देख रहे हो या कोई अलग ऑप्शन देख रहे हो diploma, PGDCA post graduate diploma in computer application, ये भी परफेक्ट है, ये भी परफेक्ट है, कंप्यूटर से रिलेट ही कर रहा है। PGDBA post graduate diploma in business analytics, business analytics. तो ऐसे आप शॉर्ट टर्म कोर्सेज कर सकते हो या फिर डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कर सकते हो लैंग्वेजेस में। जावा है, कोडिंग है, कोडिंग में कर सकते हो, पाइथन वगैरह प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, कंप्यूटर नेटवर्किंग के कोर्सेज कर सकते हो, सिस्को वगैरह के। तो बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है। पर थोड़ा सा ओरिजिन है ना, पर्सपेक्टिव है, थोड़ा सा चेंज करने की ज़रूरत है कि मैं क्या करूं से मैं क्या क्या करूं। इस वीडियो के बाद आपको एक आइडिया हो गया होगा, राइट। एमएस और एमबीए अब्रॉड, ये भी एक नया ऑप्शन है। बीसीए इंडिया से करो और एमबीए या फिर एमएस अब्रॉड से आप कर सकते हो। अच्छा, एक वीडियो आने वाला है मेरा नेक्स्ट वीक, एमबीए अब्रॉड कहां से करें, कैसे करें, वो देखना मत भूलिएगा। Innovative and lucrative career after BCA, अब मैं बात करने वाला हूं ऐसे कैरियर जो कि बहुत ही पैसा कमा के आपको देंगे या बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में है और हाईएस्ट पेइंग स्पेशलाइजेशन के कैरियर्स हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, लाखों कमा सकते हो आप, machine learning, data security, networking और hardware courses, software designing and bioinformatics, ये सारे ना आपके BCA course के पार्ट होंगे। या फिर आप इनमें स्पेशलाइजेशन भी ले सकते हो अगर आपका कॉलेज स्पेशलाइजेशन ऑफर करता है तो। इनमें आपको एक्सपर्ट बनना है। इनमें एक्सपर्ट बनने के लिए साइड बाय साइड आपको कोई सर्टिफिकेट या डिप्लोमा करना पड़े, इन पे करो करो। देखिए, कई बच्चे बोलते हैं सर हम बीसीए कर तो रहे हैं और क्या क्या चीज़ें करें। करो, हज़ारों चीज़ें करो, एक्सप्लोर करो। जितने ज़्यादा बिजी आप रहोगे, 10 से 12 घंटे अगर आप काम करोगे इस एज में, तो कहीं पर भी आपको टायर्ड नहीं करेगा, बल्कि आपकी एनर्जी जो 10 जगह जा रही है वो एक जगह चैनलाइज करेगा। ये टाइम है पागलों की तरह वर्क करने का। पागलों की तरह मतलब अपना पैशन आइडेंटिफाई कर कर और अपने पैशन और अपने स्किल सेट को इम्प्रूव करने का और अपनी फील्ड में एक मास्टर क्रिएटर बनने का, एक मास्टर क्या बोलते हैं उसको, मास्टरपीस बनने का, मास्टरपीस बनने का, राइट। सो बच्चों, उम्मीद कर रहा हूँ सारे कैरियर ऑप्शंस आपको पता लग गए होंगे, थोड़ा सा विजन ब्रॉड हो गया होगा कि सर बीसीए के बाद हम ये सारे चीज़ें भी कर सकते हैं। So I request you, I request you कि सेटल मत होइए ना, शॉर्ट टर्म विजन मत रखिए, ब्रॉड विजन रखिए कि आपके पास हजारों कैरियर ऑप्शंस अवेलेबल हैं। और इफ इन केस ग्यारहवीं बारहवीं दसवीं के छात्र हैं, बीसीए के बारे में इतना सा ही जानते हैं और इतना सारा जानना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपनी वीडियो ई बुक दी है जो मैंने बहुत रिसर्च कर कर, बहुत कंसल्ट कर कर, बहुत मेहनत कर कर कंटेंट आपके लिए क्यूरेट करा है, वीडियोस बनाए हैं, ताकि आपको हर एक इन्फॉर्मेशन जो कि स्टूडेंट को जाननी ज़रूरी है बीसीए जैसा कोर्स करते वक्त, जिसकी फीस 5 से 10 लाख रुपए है मार्केट में, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है आपकी कि उससे रिलेटेड जितनी इन्फॉर्मेशन हो सके आपको सर्च करनी है, आइडेंटिफाई करनी है, रिसर्च करनी है, राइट। इसलिए आपका काम इजी करने के लिए मैंने हर वो इन्फॉर्मेशन जो कि आपको जानने की ज़रूरत है वो मैंने उस ई बुक में, वीडियो ई बुक में प्रोवाइड कराई है। अगर आपको बीसीए करना है तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से तो उससे बढ़िया प्रोडक्ट आपके लिए कुछ नहीं हो सकता है। फिर भी the choice is totally yours. मिलते हैं किसी और एक इंफॉर्मेटिव कैरियर गाइडेंस वीडियो के साथ। Till then take care, good bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.